चलिए दोस्तों, आज हम बनाएंगे एकदम मुलायम सा khaman dhokla. कई लोगों की शिकायत होती है कि घर पर khaman dhokla अच्छा नहीं बनता है, उसमें जाली नहीं बनती है या फिर सॉफ्ट नहीं बनता है, वो हार्ड हो जाता है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया सी वीडियो लेके आई हूँ। आप मेरी पूरी वीडियो देखिए, आपका khaman dhokla बहुत ही जालीदार एकदम सॉफ्ट बनने वाला है। तो मैं वर्षा भावसार, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर से कीजिए। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप बेसन लिया है। बेसन को हम डाल देंगे छन्नी में और इसे अच्छे से छान लेंगे। तो छानने से ये होगा कि बेसन में जितने भी लम्स होंगे ना वो निकल जाएंगे और एकदम फाइन बेसन हमें यहाँ पर मिल जाएगा, क्योंकि ढोकला बनाने के लिए हमें यहाँ पर एकदम फाइन बेसन चाहिए। तो देखिए बेसन छान लिया है, अलग रख देते हैं। अब एक बर्तन लेते हैं, बर्तन में हम डालेंगे पौना दो कप पानी, यानी दो कप से थोड़ा सा कम ले लीजिए। दो कप बेसन के लिए पौना दो कप पानी की ज़रूरत होगी। इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच नमक। इसी के साथ थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, लगभग आधी चम्मच, एक अच्छे से कलर के लिए। और थोड़ी सी मैं हींग डाल रही हूँ, लगभग एक चौथाई चम्मच। और अब हम डाल देते हैं आधा चम्मच साइट्रिक एसिड या फिर टाटरी। आपने देखा होगा ना, जो ढोकला होता है एकदम खट्टा होता है। दो चम्मच मैंने यहाँ पर चीनी डाली है थोड़े से मीठे फ्लेवर के लिए, और दो चम्मच ही हम डाल देते हैं तेल। तो चीनी और साइट्रिक एसिड आप ज़रूर से डालें, इससे हमारे ढोकले को जो है खट्टा मीठा फ्लेवर मिलेगा। आपने मार्केट का ढोकला खाया ही होगा ना। अब इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट के लिए इसे चलाते हुए फेंटिए, ताकि जो तेल और चीनी है ना पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब जो हमने बेसन लिया था इसमें हम ये पानी डाल देते हैं, लेकिन एक साथ पूरा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालिए ताकि लम्स भी नहीं रहे और जो पानी और बेसन है ना अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके लिए हमें बिल्कुल लम्स फ्री बैटर चाहिए, यानी बैटर में कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए, एकदम चिकना स्मूथ बैटर बनकर तैयार होना चाहिए। तो देखिए सारा पानी मैंने इसमें डाल दिया है और इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तो चलिए अभी इसे साइड में रख देते हैं। अब गैस चालू करके गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे एक कप के लगभग पानी। इस पानी के अंदर हम रख देते हैं एक जाली स्टैंड और इसे कवर कर देंगे और पानी को अच्छे से बॉईल होने देते हैं। तो गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं। अब मैंने यहाँ पर इस तरह से एक मोल्ड लिया है, इसे तेल लगा के हम थोड़ा सा ग्रीस कर देते हैं, क्योंकि हम इसमें ढोकले को स्टीम करेंगे ना, तो जब हम ढोकला निकालेंगे तो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। तो अगर इस तरह का मोल्ड आपके पास नहीं हो तो आप कोई थाली या प्लेट भी ले सकते हैं। तो चलिए अब जो ये बैटर हमने रखा था ना, इसके अंदर हम डाल देते हैं आधा चम्मच मीठा सोडा या फिर बैकिंग सोडा, जिसे खाने वाला सोडा भी कहा जाता है। तो इसे भी एक बार अच्छे से चला लेते हैं, यानी कुछ देर के लिए इसे फेंट लेंगे ताकि जो मीठा सोडा है ना बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप देखेंगे जैसे जैसे हम इसे फेंट रहे हैं इसका कलर भी लाइट हो रहा है और बहुत ही अच्छे से ये फूल चुका है। तो यही इंडिकेशन है, इससे हमारा ढोकला बहुत ही नरम मुलायम एकदम सुपर सॉफ्ट बनने वाला है। और इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट है। बस इसी तरह से हमें इसे रखना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप ये सारी टिप्स फॉलो करते हैं तो आपका जो khaman dhokla है ना बहुत ही नरम मुलायम और एकदम मार्केट की तरह बनेगा। तो चलिए अब देर नहीं करेंगे, फटाफट से जो हमने मोल्ड को ग्रीस करके रखा हुआ था ना, बस इसके अंदर हम ये बैटर डाल देंगे।
तो आप देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, एकदम धार के रूप में गिर रहा है, यानी बिल्कुल परफेक्ट बैटर हमारा बना हुआ है। तो इसे थोड़ा सा टैप कर देते हैं। तो अब चलिए हम इसे फटाफट से स्टीम कर लेते हैं। तो ये जो पानी है ये भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब इसके अंदर हम ये मोल्ड रख देते हैं। अब हम इसे कवर कर देते हैं और कवर करने के बाद इसे 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे स्टीम होने देंगे। 15 मिनट के बाद आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिए, अगर नहीं हुआ है तो आप इसे पाँच मिनट के लिए और स्टीम कर लीजिए। तो 15 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं ढोकला परफेक्ट फूल चुका है। तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और बंद करने के बाद मैं इसे फिर से कवर कर रही हूँ और पाँच मिनट के लिए मैं इसी इसी तरह से छोड़ देती हूँ ताकि और अच्छे से स्टीम हो जाए। तो बाहर निकालने के बाद अभी पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। जब ये ठंडा हो जाए तभी हमें इसे निकालना है। तो एक चाकू की सहायता से पहले इसके एजेस को अलग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, स्टीम करने के बाद आप इसे एक बार टूथपिक से चेक कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि ये कच्चा है तो आप इसे कुछ देर के लिए और स्टीम कीजिए। लेकिन पंद्रह मिनट में मेरा ये ढोकला बहुत ही अच्छे से स्टीम हुआ है और आप देख सकते हैं ना कितना बढ़िया सा स्पॉन्ज आया है, बहुत ही फूला फूला ढोकला बना है। तो पास से भी दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं ना इसमें जो बारीक बारीक जाली बनी है, यही इंडिकेशन है कि हमारा जो ढोकला है ना बहुत ही बढ़िया बनने वाला है। तो चलिए अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो एक चाकू ले लेते हैं और चाकू से इसे काटेंगे। तो मैं यहाँ पर इसके थोड़े बड़े ही पीस रख रही हूँ, जिस तरह से मार्केट में मिलता है ना बड़े पीस वाला ढोकला। लेकिन आप चाहे तो बिल्कुल छोटे छोटे पीस भी रख सकते हैं, वो भी दिखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आप मुझसे कहाँ से जुड़े हुए हो, यानी मेरी ये वीडियो आप कौन सी सिटी से देख रहे हो, प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया हमारा ढोकला बना है और बहुत ही जालीदार और एकदम सॉफ्ट है। तो चलिए अब हम इसके लिए एक मज़ेदार सा तड़का बना लेते हैं। तो एक तड़का पैन के अंदर हम डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल के गर्म होने पे हम डाल देते हैं आधी चम्मच राई और राई को अच्छे से चटकने देते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो से तीन लंबाई में कटी हुई हरी मिर्च ली है। तो हरी मिर्च को कुछ देर चला लेंगे, यानी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और आठ से दस हम डाल देंगे करी पत्ते। तो करी पत्ते को भी चला लेते हैं और अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी मैं यहाँ पर एक कप डाल रही हूँ। पानी आप यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही डालें ताकि जो हमारा ढोकला है ना एकदम जूसी सा बने। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर नमक डाला है, थोड़ा सा डाल देते हैं हींग और आधा नींबू लिया है तो नींबू का रस भी इसमें डाल देंगे ताकि अच्छे से खट्टापन मिले हमारे ढोकले को। वैसे हमने साइट्रिक एसिड डाला है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो पानी में भी अच्छे से बॉईल आ चुका है तो गैस का फ्लेम मैं ऑफ कर देती हूँ और अब इस तड़के को हम डाल देते हैं इस ढोकले के ऊपर। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सी रेसिपी। अगर आप मेरी सभी टिप्स फॉलो करेंगे तो आपका जो ढोकला है ना वो भी बहुत ही मज़ेदार बनने वाला है। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताइए।